नबस्कार दूस्तों आप सब कैसी हूँ, उम्मीद करते हैं, आप सब बर्या होंगे, मस्ध होंगे, आज फिर आप सभी के लिए लेकर आएं एक और बहुत बर्या काम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे काम के बारे में बताएंगे एक ऐसे विफार के बारे में बताएंगे जिसको आम मत 20,000 रुपे से स्टार्ट कर सकती हो हाँ दोस्तों हाँ और प्रुफिट इतना ज़्यादा कि अगर आप पे 30 रुपे का खड़ित कर लाते हो तो सीधे सीधे 100 रुपे का आपका बिकेगा हाँ दोस्तों हाँ सीधे सीधे 100 रुपे का एक प्रुडिक पे सीधे सीधे आपको 70 रुपे का प्रुफिट होगा वह यह रेल हैं और यह हकीगत हैं सीधे बताएंगे कि आपको कमपनी से मल कैसे खड़ी दना है कहां पर इसकी कमपनी है और आपका एविफर कहां चल सकता है तो किस बिजनिस की आज हम आपको बात करने वाले हैं सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी तो वीडियो को शुरू से दिले कर end तक पूरा देखिए अगर आप वीडियो को बीच में skip करोगे तो आपको कोई भी बात समझ में नहीं आगी फिर आप कहोगे ये कैसा बिजनेस आडिया से तो सिधे चलते हैं कि आके लिए वह कौन सा बिजनेस से तो अगर आप गरीब हो खुद का विवपार करना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए हैं आज हम बात करने वाले हैं उस तो लेदर के वेल्टों के विवपार के बारी में अपने कभी सोचा हैं कि जब भी हम अपने नजदी की मार्केट में जाते हैं किसी दुकान पर जाते हैं तो जब भी हम लेदर का वेल्ट तलासते हैं तो वो 120, 130 और 1500 रुपे से कम में नहीं बत करना क्या है यह समझ ले पहली अगर आपके पास 20,000 रुपी है तो आप कांड़ पोई से एक एक बिंडल दू-दू बिंडल उठा कर लाईए कम पुर एक ऐसी जगह है जहाँ बेल्टों का विवपार होता है मतलब बेल्टों की कम्पनियां है वहाँ पर खुद MENik가 Luko होता है बेल्ट वहां पर बनते हैं तयार होते हैं अच्छी से अच्छी क्वाल्टी के लेदर के चमडे के सारी बेल्ट वहां पर तयार होते हैं तो वहां पर आप 20,000 रुपे खुद जाएगे पहले हम यह नहीं कहेंगे कि आप यह सी आप पहले खुद जाएगे वहाँ जाने के बाद वहाँ पर कई कंपनियां मिल जाएंगी आपको तो आपको पहले देखना है कि कौन सी कंपनिय का अच्छे से अच्छा माल है तो वहाँ पर आपको 30 रुपे से लगा कर 50 रुपे में बहतरीन से बहतरीन क्वालिटी का माल मिल जाएगा परफीस तीस रूपे से लगाकर और चोटी-चोटी दस रूपे-पाँच रूपे का भी बेल्ट वहां आता है जैसे बच्चों का तो आपको तीन प्रकार की बेल्ट ले आना है एक बच्चों का दूसरा जैंसों का और तीसरा महला मतलब जो लड़कियां पहन दी हैं वो तो गर्सबाला तो आप सारे बेल्ट खरिद कर लाइए और आप इस विवफार को रूड किनारे स्टार कर सकती हो जहां पर लोग ज़्यादा तर आज आते जाती हैं वहां पर एक मतलब लोहे की पाइपों की स्टेंड बनवा सकती हो जिस पर सारे बेल्ट आप तांग सकती हो मेलाओं मेलों में भी कर सकते हो अच्के समय पर गाव दिहात में है जगा पर मेले भरते हैं महीने में करीब एक आद मेला तो भरी भराई होता है जैसे बजाल लगते हैं तमाम ऐसी जगायों उती जहां तर लोग आते जाते देते वहां पर आप इस काम करिए एक स्टेंड बड़ी बड़ी पर अपनी बाद जो रखिए और जहां भीड़ भड़क का है और अपना दुकान लगाईए और सामके आप सारा बोरी में बांगे भागाई मतलब आ जाए तो वहां से अगर आपके बीस पीस जाते हैं तो बीस पीस से आप करीब चुदा पंदा सो रुपे सो रुपे आपके प्रोल खर्चा बागी के ग्यारा बार असर रुपे तो आप बच詐 जाएगे महिने की बात करें तो महिने की आप 32,000 तो आप कमा ही उब लोगे एक महिने में जैसे आपका वो माल खतम हो जाता है दीरे दीरे दुकान दारों से पैचान होने लगती है तो सीधे सीधे आपके घर पर माल आ जाएगा और पैसे पहले भी नी देने पड़ेगे बाद में दोगे लेकर पहले तो आपको शुरूबात करने के लिए थोड़ी मेहनत करने होगी जाना होगा समझना होगा क्योंकि कान पर एक ऐसी जगह पर है जहां पर माल बनता है बेल्ट अच्छी जए ऐची क्वालिटी की बेल्ट बनते हैं तैयार होते हैं तो अहां पर जाइए समझ यह वह करने की सूचिए कई लोगों हमने पूछा इस व्यूपार की बारे में और कई ऐसे मेरे जानने वाले लोग हैं जो इसका व्यूपार करती हैं दोस्त दोस्त ऐसे हैं जिसका विवपार करके आज वह अच्छा खासा पैसा कमा लेती हैं महीने के वह कहते हैं कि हम 30-35,000 रुपी आसारी से कमा लेती हैं इसी विवपार से तो यह विवपार मुझे बहुत अच्छा लगा तो इसलिए हमने आप लोगों को इस विवपार की बारी में बताया जाए तो आज का विडियो हमारा कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जलूर बताए और अगला आप लोग हमारे यूटूब चैनल पर नए हो तो चैनल क सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जादा से जाद अपने दूस्तों में सियर करें नवस्कार जहन